Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम Discuss कर रहे हैं railway NTPC GROUP-D के लिए general science के मोस्ट important questions, जिसमें हम Youth competition times की बुक को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये फिजिक्स का पार्ट नंबर 3 है। इससे पहले फिजिक्स पर, Chemistry पर, बायोलॉजी पर हम पार्ट्स बना चुके हैं। अगर आप लोगों को उन्हें देखना है तो चैनल पर प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसमें जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हम important question discuss करेंगे, साथ ही उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी देखेंगे, जिससे आपको अपने एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो आप मेरे साथ-साथ इसकी प्रैक्टिस करते चलें और क्वेश्चन का पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, एक एटमॉस्फेयर बराबर होता है। फ्रेंड्स, एक एटमॉस्फेयर जिसे हम शॉर्ट में एक एटीएम भी कहते हैं, किसके बराबर होता है? तो ये बराबर होता है एक पॉइंट ज़ीरो एक दस की घात पाँच पास्कल बराबर। तो होता क्या है ये फ्रेंड्स, पृथ्वी की एक निश्चित इकाई या क्षेत्रफल पर वायुमंडल की सभी परतों द्वारा पड़ने वाले दबाव की दबाव ही हमारा क्या कहलाता है, वायुमंडलीय दाब कहलाता है। और वायुमंडलीय दाब को हम किससे मेज़र करते हैं, किससे मापते हैं, बैरोमीटर से। तो इसे लेकर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वायुमंडलीय दाब को हम किससे मापते हैं, तो बैरोमीटर को आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, आपको इस वैल्यू को ध्यान रखना है, कितनी होती है, एक पॉइंट ज़ीरो एक दस की घात पाँच पास्कल। तो इसमें ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक हॉर्स पावर किसके बराबर होती है? तो वेरी इजी क्वेश्चन है, आपको पता ही होगा, एक हॉर्स पावर किसके बराबर होती है, 746 वाट के। तो इसमें ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक डायोप्टर के बराबर होता है। फ्रेंड्स, किसी भी लेंस की हम पावर जब निकालते हैं तो उसको की जो यूनिट होती है उसे हम डायोप्टर कहते हैं। मान लो पावर पी बराबर निकालना है, तब हम क्या करते हैं, उसकी फोकस दूरी को उल्टा कर देते हैं, यानी व्युत्क्रम कर देते हैं। तो ये जो फोकस दूरी से हम मीटर में लिखते हैं, तो अगर ये मीटर में दी गई है तो क्या हम इसे लिख देंगे, मीटर इनवर्स। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, 1 मीटर इनवर्स। तो आप इसे ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक मीटर किसके बराबर है?
फ्रेंड्स, आपको इन सब की जानकारी होना चाहिए, ये यूनिट आते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एक माइक्रोन बराबर कितना होता है। तो एक माइक्रोन बराबर होता है दस की घात माइनस छः मीटर। तो आपसे इसमें एक मीटर पूछा है, अब मुझे एक मीटर की वैल्यू निकालना है तो एक मीटर बराबर कितना हो जाएगा मेरा दस की घात छः मीटर, दस की घात छः माइक्रोन, सॉरी दस की घात छः माइक्रोन हो जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। आपको इसे ध्यान रखना है, तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान रखें। फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछा जाए एक मीटर बराबर कितना होता है तो एक मीटर की जो वैल्यू होती है आप सब याद रख लें। एक मीटर बराबर होता है दस की घात छः माइक्रोन। दूसरा क्या होता है दस की घात तीन एम एम। उसके बाद तीन पॉइंट दो फीट बराबर कितना होता है एक मीटर, या फिर कह सकते हैं दस की घात नौ नैनोमीटर। ये भी सब एक मीटर के बराबर होते हैं। तो इसमें से आपसे कोई सी भी यूनिट पूछ सकते हैं, तो आपको सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रदीप्ति यानी कि इल्यूमिनेशन की माप निम्न में से किसका उपयोग करके की जाती है? फ्रेंड्स, किसका उपयोग करके की जाती है? लक्स मीटर। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, लक्स एक व्युत्पन्न इकाई है जो ल्यूमेन पर आधारित है। तो ल्यूमेन से, ल्यूमेन कैंडेला से ल्यूमेन कैंडेला से व्युत्पन्न इकाई है जो एक लक्स के बराबर है। तो आप इसे ध्यान रखें, एक लक्स बराबर होता है एक ल्यूमेन मीटर स्क्वायर। तो आप इसे भी ध्यान रखें, हो सकता है आपसे ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें। तो एक क्वेश्चन से करेंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन उसी में से ही देखने को मिल सकते हैं, मतलब अलग-अलग तरह से एक क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक किलोवाट आवर यानी कि एक किलोवाट घंटा बराबर होता है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होता है, तभी इसका आंसर आप देख सकते हैं। तो एक किलोवाट आवर, एक किलोवाट बराबर कितना होता है दस की घात तीन यानी कि एक हज़ार जूल। आवर मतलब घंटा, तो घंटे में कितने मिनट होंगे साठ, और सेकंड कितने होंगे साठ। जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें कितना मिल जाएगा, तब हमें मिल जाएगा तीन पॉइंट छः दस की घात छः जूल। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप इस वैल्यू को ध्यान रखें, इससे रिलेटेड एग्जाम में बहुत न्यूमेरिकल बनते हैं और आगे मैं आपको वीडियो में कराऊंगा भी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक किलोवाट बराबर होता है, तो वेरी इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप इजीली दे सकते हैं। एक किलोवाट बराबर कितना होता है? एक हज़ार जूल सेकंड इनवर्स। फ्रेंड्स, कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं, मैं आपको बता भी चुका हूँ अपने पिछले video में। और जिसे हम जूल पर सेकंड को हम क्या कहते हैं? एक वाट। अब एक किलो वाट बराबर कितना होगा? इसमें एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो जूल सेकंड इनवर्स इसके बराबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाँच पॉइंट पाँच किलो वाट आवर बराबर कितना होगा? तो अगर आपको एक किलो वाट आवर की वैल्यू पता है तो आप इसमें पाँच पॉइंट पाँच से मल्टीप्लाई करके इसका आंसर ईजिली बता सकते हैं। तो एक किलो वाट आवर बराबर होता है तीन पॉइंट छः दस की घात छः जूल। अब आपको इसमें पाँच पॉइंट पाँच से मल्टीप्लाई करना है। फ्रेंड्स, जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिल जाएगा? ऑप्शन नंबर इसमें हमें डी मिल जाएगा, नाइनटीन पॉइंट एट टेन की पावर सिक्स, यानी कि उन्नीस पॉइंट आठ दस की घात छः जूल। तो ये जूल में होगा, आपको ये भी ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, इसमें ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ये थोड़ा मिस्टेक हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक न्यूटन बराबर, फ्रेंड्स न्यूटन किसका मात्रक होता है? बल का। तो बल एफ बराबर होता है एम जी। एम को हम किससे लिख सकते हैं? किलोग्राम में। और जी को लिख सकते हैं हम मीटर सेकंड की पावर, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सेकंड जब ऊपर पहुंचेगा तो हमारा क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर सेकंड की पावर माइनस टू। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, वन के जी मीटर सेकंड की पावर माइनस टू। तो ऑप्शन बी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार पॉइंट छः किलो वाट आवर होता है, तो इसमें भी आपको एक किलो वाट आवर की वैल्यू पता होगी तो इसका आंसर इजीली दे सकते हैं। तो चार पॉइंट छः के हमें मल्टीप्लाई करना है तीन पॉइंट छः से दस की घात छः जूल से। अब कैसे मल्टीप्लाई करना है, तो इसका आंसर आप मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं, लेकिन एग्जाम में कैसे करना है, अगर आपको इस तरह के ऑप्शन मिले तो आपको केवल यूनिट डिजिट से मल्टीप्लाई करना है, यानी सिक्स को सिक्स से करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? सिक्स। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऐसा एक सही ऑप्शन दिया, एक ही ऑप्शन दिया गया है जो कि ऑप्शन नंबर बी है, जिसमें यूनिट डिजिट कितना आ रहा है? सिक्स। तो आप इस तरह से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपकी मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे तो टाइम लगेगा, तो आप ऑप्शन पे भी ध्यान रखें कि ऑप्शन किस तरह के दिए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो किलोवाट आवर बराबर होता है। तो इस तरह के फ्रेंड्स Youth competition time की बुक्स में बहुत क्वेश्चन दिए गए हैं जो पिछले railway के एग्जामों में पूछे गए हैं। तो मैंने इसमें से कुछ क्वेश्चन लिए हैं, बाकी अगर आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे इस बुक को तो आपको दिख जाएगा कितने क्वेश्चन रिपीट हैं। तो इसमें में से मैंने दो तीन क्वेश्चन लिए हैं, तो बाकी आपका इस कॉन्सेप्ट का ध्यान रखें, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आपको इस तरह सॉल्व करना है। तो दो की मल्टीप्लाई कर देंगे इस बार तीन पॉइंट छः दस की घात छः जूल से, तो डायरेक्ट इसका कितना आएगा सात पॉइंट दो दस की घात छः जूल, तो जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो आप इसे ध्यान रखें, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। GROUP D में भी पूछा जा चुका है, NTPC में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश वर्ष द्वारा किसे मापा जाता है? फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, एसएससी, railway सभी के एग्जाम में पूछा जाता है। तो प्रकाश वर्ष द्वारा किसे मापा जाता है? दूरी को। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स ये क्या होता है? प्रकाश द्वारा, प्रकाश वर्ष द्वारा दूरी को मापा जाता है। प्रकाश वर्ष वो दूरी है जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। तो आपको ध्यान रखना है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? नौ पॉइंट चार छः दस की घात पंद्रह मीटर। तो आप इसे ध्यान रखें, ये वैल्यू भी एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक नैनोमीटर बराबर होता है। फ्रेंड्स एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है? दस की घात माइनस नौ मीटर। अब ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन इसमें तो कोई आपको मैच करता दिख नहीं रहा है। तब आप क्या करेंगे, दस की घात माइनस नौ को नीचे ले जाएंगे, यानी कि वन अपॉन दस की घात नौ। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, द, एक, एक बटे दस की घात नौ मीटर। तो ऑप्शन डी में हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो ये यूनिट वाले क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, नैनोमीटर, पिकोमीटर, माइक्रोमीटर, तो इन सबको वैल्यू आपको पता होना चाहिए। इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक कूलाम पर सेकंड बराबर होता है। फ्रेंड्स कूलाम किसका मात्रक है? आवेश का, और हम आवेश को किससे डिनोट करते हैं? क्यू से। और एक सेकंड यानी टाइम का है तो इसे हम टी लिख सकते हैं। तो क्यू अपॉन टी बराबर कितना होता है? आई। आई क्या है? धारा। और धारा का मात्रक क्या होता है? एम्पियर। यानी कूलाम पर सेकंड को हम क्या कहते हैं? एम्पियर। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, एक एम्पियर। तो इसे फ्रेंड्स हम इस तरह से भी कह सकते हैं, एकांक समय में बहने वाले आवेश को हम धारा कहते हैं। तो इसका मात्रक आपको कूलाम पर सेकंड में देखने को मिल सकता है।
जो कि एम्पियर के बराबर होता है। तो इसमें ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक पिकोमीटर के बराबर होता है। तो मैंने आपको बताया है नैनोमीटर, पिकोमीटर, माइक्रोमीटर, इन सब के बारे में पता होना चाहिए। तो एक पिकोमीटर बराबर कितना होता है? दस की घात माइनस बारह मीटर। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक जूल बराबर, तो जूल किसका मात्रक होता है? कार्य का। फ्रेंड्स, एक न्यूटन बल द्वारा बल की दिशा में चली गई दूरी को हम क्या कहते हैं? कार्य, यानी कि हमने एक जूल कार्य करा है। तो ये क्या होगा? डिस्टेंस को हम लिख सकते हैं एक मीटर। तो एक न्यूटन मीटर बराबर कितना होता है? एक जूल, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, एक न्यूटन गुणा एक मीटर, तो एक जूल बराबर होगा। ऑप्शन ए इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक विशेष घर में पाँच दिनों में सौ इकाइयों की खपत है, यदि ऊर्जा को जूल्स में परिवर्तित किया जाए तो कितनी होगी? फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में आपको जो यूनिट दी गई है उसे हमें जो किलोवाट घंटा आवर दिया गया है उससे मल्टीप्लाई करना है, आंसर ईजिली आ जाएगा। तो तीन पॉइंट छः दस की घात छः जूल में हमें सौ से जितनी यूनिट दी गई है यानी इकाई दी गई है उससे मल्टीप्लाई करना है। सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ऑप्शन नंबर डी मिल जाएगा, तीन पॉइंट छः दस की घात आठ जूल। तो इसके आगे जूल है लगा हुआ, तो आप इसे ध्यान रखें। फ्रेंड्स, ये थे फिजिक्स का पार्ट नंबर तीन, जिसमें हमने मेजरमेंट के क्वेश्चन के डिस्कस किए। आई होप आपने अच्छे से इसकी प्रैक्टिस की होगी और सारे क्वेश्चन देखे होंगे। तो इसी तरह से आपको ये जो मैं सीरीज़ करा रहा हूँ Youth competition बुक की क्वेश्चन की, आपको वीडियो रोज़ मिलती रहेगी। अब आपका काम है आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, मैं मेहनत करके वीडियो बनाऊँ, अगर आप तक लोगों तक ना पहुँचे तो मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, जितना ज़्यादा हो सकता है वीडियो को शेयर करें और लोगों को इस चैनल से जोड़ें ताकि मैं आपको इस बुक को पूरी सॉल्व कराऊं। उसके बाद मैं जीके की बुक भी आपको सॉल्व कराऊंगा। तो उम्मीद करता हूं एग्ज़ाम तक आपके general science का पोर्शन पूरी तरीके से कवर हो जाएगा और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कभी भी आप पेपर देंगे तो general science में अच्छे नंबर लेके आएंगे, उम्मीद करता हूँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट video में अपने नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।